Hi everyone, welcome to our channel. Please subscribe for more different kind of videos and press the bell icon. आज की हमारी recipe है eid ul Fitr special sheer khurma. उसके लिए हमने 2 लीटर दूध गर्म करने रख दिया है। इसको अच्छे से ऐसा उबाल आने दें और धीमे पर 10 या 15 मिनट्स अच्छे से छोड़ दें। इंग्रेडिएंट्स की तरफ चलते हैं हम। ऐसा हमने काजू, बादाम, पिस्ता 2 घंटे ऐसा भिगो कर रखा है। फिर हम इसे ऐसे कट कर लेंगे। कट कर कर फिर फ्राई करेंगे। घी है 3 टेबलस्पून घी। आप डालडा भी यूज़ कर सकते हैं या असली घी है, असली भी यूज़ कर सकते हैं, असली से ज़्यादा tasty होता है। और एक कटोरी शक्कर ली है मैंने। आप 2 लीटर के हिसाब से अगर मीठा पसंद करते हैं तो आपके अकॉर्डिंग जितना चाहिए उतना लीजिए। और ये मैं मलाई अलग से निकाल ली थी, सेपरेट कर ली थी, क्योंकि sheerkhurma बने बाद ऊपर से मलाई का टेस्ट और बहुत ज़बरदस्त होता है। और ये सेवइयाँ ज़्यादा ना ले, नहीं तो फिर वो सेवियों का मीठा हो जाएगा। हम लोग इतने ही प्रेफर करते हैं, दूध दूध ज़्यादा पसंद करते हैं। और ऐसे इसको ऐसा पूरे क्रश कर ले, कर कर फ्राई करें। घी गर्म होने दें। फिर हम अब इसमें मगज़ियात यानी ड्राई फ्रूट्स फ्राई करेंगे। चलिए हम हमारे ड्राई फ्रूट्स फ्राई कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पर फ्राई करें, हाई फ्लेम पर जल जाएंगे। गोल्डन ब्राउन होने दें, फिर इसे निकाल लें। गोल्डन ब्राउन हो चुकी है, हम इसे निकाल लेंगे। चलिए नेक्स्ट हम इसमें सेवियां डालेंगे। इसको इंस्टेंट हिलाएं, जलाइए नहीं। घी में फ्राई करें मीडियम फ्लेम पर, थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने दें इसे भी। फिर हम दूध डालकर थोड़ा इसको पकाएंगे। देखिए गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। चलिए अब इसमें हम थोड़ा सा दूध डालेंगे। थोड़ा सा दूध डालें, पूरा नहीं डालें अभी। डालकर अच्छे से हिलाएं। बबल्स आ गए हैं, ऑलमोस्ट हो गए हैं ये। अब हम शक्कर डालेंगे, मिक्स कर कर। और थोड़े से मगजिया जो हमने फ्राई किए वो ऐड करेंगे। रिमेनिंग ऊपर से गार्निशिंग के लिए डालेंगे। रिमेनिंग दूध डाल दीजिए, मिक्स करें। अब इसको 5 मिनट तक स्टार्टिंग में थोड़ा हाई फ्लेम रखें, फिर लो फ्लेम पर 5 मिनट्स तक अच्छे से पकने दें, जितना गाढ़ा होगा उतना tasty होगा। अगर आप दूध को अच्छा गर्म करेंगे, जैसे कि 2 लीटर को एटलीस्ट 1 लीटर तो ना सही, 1.5 1.5 लीटर तक करेंगे 2 लीटर को, तो कंडेंस्ड मिल्क की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। कंडेंस्ड मिल्क यानी मिल्क मेड, यूजुअली लोग मिल्क मेड वो ऐड करते हैं tasty बनने के लिए, बट दूध अच्छे से पकाए तो कंडेंस्ड मिल्क की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अच्छे से बॉईल हो रहा है ये। फिर धीमे पर हम लो फ्लेम पर रख देंगे इसे 5 या 10 मिनट्स के लिए। ढापिएगा मत वरना पूरा उबल जाएगा। ढापेंगे भी तो थोड़ी उसमें स्पेस रखें। बनकर तैयार है sheerkhurma.